पहले तो पहले तो उसके ट्रेनिंग बहुत जरूरी था ना एक एक बार उसका एक एक चीज की समिक्षा कर रहे थे क्या हुआ तो एक एक चीज को देखने के बाद हो गया कि सब लोगों को काफी संख्षा में ट्रेन किया गया है और उसके बाद सब जगह जाजा करके एक घर में एक एक बात को पूछेंगे, देखेंगे, कोई अब जात की जगह उपजात बता देता है ना, तो ही न बगल वाला बोलेगा, तो ही उसको फिर समझा करके कि भई देखिए, तो इसी तरह से, क्योंकि उपजाती लिखा जाना तो ठीक नहीं है जाती लिखा गया तभी न संख्या ठीक से होगा तो इस तरह से एक एक चीज़ सबको समझाएं हैं अलोग पूरा ट्रेनिंग करके अभू करने जा रहे हैं और जल्दी से जल्दी ठीक से होना चीए ताकि सही मायने में संख्या की गिंती हो जाएगी तो ठीक रहेगा और कौन अलग-अलग जातियों जाती जन संख्या भी हो जाएगा और पूरे राज्य के पूरी जन संख्या हो जाएगी तो इसलिए एक दम बिल्कुल और आर्थिक स्थिति सब का देखना उसको बहुत सिखवाय है कि कोई जातर है उसकी आर्थिक स्थिति देख लेजिए ताकि आर्थिक स्थिति के बारे मे जानकारी होगी, तो हम लोग इस तरह से करवार है, सर्विक्षन लेकिर इसके अलावे तो बात ये भी नहीं विकास भी चाहते हैं, हम लोग तो सबका चाहते ही हैं, उनको तो फाइदा मिलें लेकिन इलाके का विकास होना चाहिए, और कोई गरिबी इस्तिती में है तो उसको और क्या करना चाहिए एक एक चीज की जानकारी खाले जातिका आधारित गन्ना खाली हम नहीं करवा रहा है पूरा का पूरा ऐसा सर्वेक्षन हो जाएगा ताकि एक एक चीज की जानकारी सरकार को हो जाएगी कि और क्या क्या काम करना चाहिए ताकि सब लोगं का विकास हो जाएं झाल झाल